हाई फ्रेंज फ्रेंज तोडेगार वी आरगने तुस्टार्ट अर्ड लॉट्टी थी तरी अनिन दिस तुदेज क्लास नंबर थर्थी थी यूज नंबर टू यूज आप वाज टू वर्डू आज की इस वीडियो में आपको यूज आफ वाज टू और वर्डू हम यूं भी कह सकते हैं कि यह जो यूज है यह जो नमबर वन यूज था हमारा इस 2M2, R2 का पास्ट भी कह सकते हैं तो इसकी निशानिया हैं ना था और नी थी इसके सेंटेंस के आखर में ना था और नी थी आएगा तो फार्मूला वो ही है जो इस 2M2 और R2 में इस्तवाल हुआ था सबसे पहले हम सब्जेक्ट लखेंगे उसके बाद यूज देंगे यूज से मुराद है कि अगर सब्जेक्ट हमारा I, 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 वनने में तो हम वार्ट तू लगाएंगे अगर हमारा सब्जेक्ट वी, यू, दे, टू नेंस हैं तो फिर वर्ट तू लगाएंगे उसके बाद वर्ब की यूज में भी फर्स्ट फॉर्म इस्तमाल करेंगे वर्ब की जो है फर्स्ट फॉर्म इस्तमाल करेंगे और उसके बाद हमने देना है अबजेक्ट तो यहाँ पर एक sentence मैंने लिखा हुआ है मुझे खत लिखना था यह वाग टू और वर्ड टू का sentence है क्योंकि इसमें ना था आखर में आ रहा है मुझे खत लिखना था तो अब इस sentence को हम हखाई इंटू दिविन फार्वुला करेंगे तो सबसे पहले हम subject लिखेंगे I क्योंकि subject हमारा मुझे है अब I के साथ जो है यूज वाज मुस्तमार होगा वर्ड हमारा लिखना राइट और खत को जो इंगलिश में कहते हैं लेटर तो यह जो पहला sentence था हमारा मुझे खत लिखना था उसको हमने English में किया है तो यह हो गया है I was to write लेटर तो फ्रेंस इसी जुम्ले को हम negative, interrogative और interrogative negative भी कर सकते हैं जैसे के पिछले use is to M2 और R2 हम सीख कर आए हैं कि इसको negative करेंगे तो सबसे पहले I कहेंगे उसके बाद was उसके बाद not देंगे और फिर हम to का इसाफा करेंगे और उसके बाद बाद जो है right और आखर में हम later देके finish करेंगे तो यह हो गया है I was not to write later इसी जुम्ले को interrogative करेंगे तो सबसे पहले बाद दिखेंगे was I to write later क्या मुझे खत लिखना था अब इसी को interrogative और इंट्रोगेटिव नेगेटिव करेंगे तो was I not to write later क्या मुझे खत नहीं लिखना था तो friends अब यह जो number one sentence था हमारा मुझे खत लिखना था उसको हमने जो है इस use was to और word to में affirmative, negative उसके बाद interrogative और interrogative, negative कर दिया है तो friends अब यहां पे मैंने कोई 6 sentences लिखे हैं जिनको हमने इस use was to और word to में English में translate करने हैं सबसे पहला हमारा sentence है महकान को comparing करनी थी सबसे पहले हम subject लिखेंगे जो कि हमारा है one name महकान अब इसके साब जो है walkthrough का इस्तमाल होगा अब करना जो है do और उसके बाद object है हमारा comparing तो यह जो पहरा sentence था महकान को comparing करनी थी उसको हमने word to और word to के use में किया है तो यह हो गया है महकान was to do comparing number two sentence है कत्रीना को shooting करनी थी सबसे पहरे हम subject लिखेंगे हमारा जो कह है कत्रीना अब उसके बाद वाद तो इस्तमाल होगा क्योंकि ना उस्सिंग्यूलर है यहां पर भी करना हमारा बैदू और shooting यह हमारा object है आते है number three sentence पे फैसल को दूद लाना था फैसल सबसे पहरे हम subject लिखेंगे फैसल was to bring लाना मिल का हमारा object number four sentence अब्दुर्जाक को मैच जीतना था अब्दुर्जाक अब्दुर्जाक उसके बाद सराजम को बायो पढ़ानी थी सराजम हमारा subject है यह भी नाम singular है तो वाजटु का इस्तमार होगा वाजटु टीच बायो आते हैं नमर six sentence पे जो कहें हमारा है आपको वाजटु चलाना था आपको यह हमारा subject है यू के साथ जो है यूज वाजटु इस्तमाल होगा यूज वाजटु यूज वाजटु वाजटु तो फ्रेंट्स ये कोई छे सेंटेंस थे जिनको हमने जो है ट्रांसलेट कर दिया है इस यूजट के अंदर वाजटु और वर्टु के अंदर फ्रेंट्स तो अब मैंने यहाँ पे कोई छे सेंटेंस लिखे हैं जिनको आपने अपनी तरफ से अफर्मेटिव नेगेटिव इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव करना है तो सबसे पहला सेंटेंस है हमारा उससे लंदन घुमना था यह जो घुमना वर्ब है उसकी फर्स्ट फॉर्म मैंने आपे लिख दिये अफर्मेटिव नेगेटिव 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 सेंटरी बनानी थी जो बनाना वर्व है उसका मैंने यहां पर लिख दिया है तो फ्रेंज यह कुछ सेंटेंस से अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, और इंट्रोगेटिव, नेगेटिव करने हैं बजिक मैं तो यूँ कहूंगा कि मज़ीद आप ऐसे जुमले बनाएं जिनमें आप ये जाहर करें कि सब्जेक्ट में माजी में कोई काम करने का शोक था सब्जेक्ट अपनी मर्जी से माजी के अंदर कोई काम करना चाहता था मज़ीद ऐसे जुमले बनाएं उनको अपनी तरफ से अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और फिर इंट्रोगेटिव, नेगेटिव करें जितनी ज़्यादा मश्क करेंगे आप उतनी ज़्यादा काबिल बनते जाएंगे तो मैं यकिन दिलाता हूँ कि जैसे जैसे आप हाड़ वर्ग करते जाएंगे जैसे जैसे आप ज्यादा मेहनद करते जाएंगे जैसे जैसे आप ज्यादा जो है मश्क करते जाएंगे आप जो है बहुत ही अच्छी तरह अंगलिस ग्रामर सीखते जाएंगे थेंक